love infinite में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो कैसे हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे यही मैं आशा करती हूँ तो चलिए आज बात करते हैं classic deck and modern deck इन दोनों में से किसी एक को चुल लीजिए गहरी सांस लीजिए और ये जानने के लिए कि जो आप सोच रहे हैं क्या वो सही है अब ये मैं नहीं जानते कि आप क्या सोच रहे हैं आप जो भी सोच रहे हैं चाहे career के बारे में relationship को बनाई रखने के बारे में या फिर उस relationship से move on करने के बारे में जो भी आपकी situation है या घर परिवार बच्चे इन से related कोई भी problem या solution आपने निकालने की सोची है या आप जो भी प्लान कर रहे हैं अपनी life में कुछ nearest future के लिए हफते दो हफते के लिए कुछ ऐसा आप प्लान कर रहे हैं कि हाँ ये सही रहेगा तो मुझे नहीं मालूम कि आप क्या सोच रहे हैं लेकिन जो भी होगा बहुत अच्छा ही होना चाहिए यही प्रे करते हैं और इन दोनों में से किसी एक को चुनते हैं और यह देख लेते हैं कि आप जो प्लान कर रहे हैं अपनी life के लिए या अपने बच्चों की life के लिए या अपने career के लिए या लव साइड के लिए जो भी reason है वो देख लेते हैं कि वो सही जा रहा है direction में या नहीं इंजल से पूछ लेते हैं तुनों में से एक को चुने गहरी सांस ले हलो एन वेलकम आपने classic deck को चुना देख लेते हैं आप जो प्लान कर रहे हैं इस time करियर के लिए लव साइड के है या अभी आपकी family नहीं बन पाई है तो अपनी घर परिवार सजाने के लिए marriage के लिए कुछ भी सोच रहे हो क्या वो प्लान आपके लिए सही है वो प्लान आप शहे हो हां में है या ना में है किसी चीज से जूड़ना चारे है या किसी चीज से move on होना चारे है तो उसके लिए आपके लिए क्या situation आती है ये देख लेते हैं ठीक है क्या आपके लिए ये सही है या नहीं इंजिस प्लीज बताएं सनिक्स अफ आर्क इंजिस जो आप सोच रहे हैं वो सही है या नहीं यस इस इस बिग यस देखिए पहले ही निकल कर आगया कि four of ones कि आप जो भी सो stability को दर्शाता है और साथी साथ only three cards नहीं तू मोर कार्णफ प्रीज ठीक है स्टेबिलिटी को दर्शार है ये कार्ड और साथी साथ आपके पैन को भी दर्शारा है कि आपने अभी तक बहुत struggle किया है और अब आप बहुत struggle के बाद अब थोड़ा सा जीना चाहते हैं शांत ओलगे आप मैंने मांए कि एसी आपके सिट्वेशन है ना मुझे मुझे नहीं मालूम कि आप क्या सोच रहे हैं। तो सिट्वेशन इस तरह से निखलगर आ रही है या तो आप शादि करना जा रहे हैं कि आप मैंने बहुत प्लो बत् कि एज का हो कोई और थोड़ा जैसा आपका इस तरह का हो और जो मुझे सही डिरेक्षन दिखाई आप इस तरह से ना हो की कुछ दिखाई ना डेक। कुछ समझी ना आए इस तरह से ना हो यह आपकी विश है तो यह फिर आपके सिच्वेशन यह है कि जिस मैरेड लाइफ में आप फसे में हैं आपको लग रहा है कि यार अब यहां से चुटकारा कम मिले और यह निकले यहां से निकले तो फिर कुछ और अच्छा रिष्टा हो कोई ना कोई एक अच्छा परसन आए जो कि मेरी ही तरह हो ऐसी आपकी वाइब्स मुझे समझ में आ रही है अब देख लेते हैं कि आपके लिए ब्लेसिंग्स क्या आ रही है ब्लेसिंग्स में आपके लिए है only two thank you gods a blessing for peace of mind देखिए कहरी ना आप काफी परेशान है बहुत struggle किया है बहुत pain और suffering से जूझे हैं आप oh the blessing for those who are nearing their final breath यह नहीं कि हो सकता है आपने अभी nearest अपने pet की अपने अपने बढ़ों की दादा दादी की maybe आपके parents की अगर नहीं तो कोई बात नहीं मैं यह चाहूंगी कि आपके parents समेशा आपके साथ बने रहें लेकिन अगर ऐस हुआ है just recent past में तो आपके लिए यही blessing आ रही है कि आपके मन को शांती मिले और जो आपसे दूर चले गए हैं उनको शांती मिले उनकी आत्मा को शांती मिले और आपके mind को भी शांती मिले देखिए यहां पर पूरा ही शांती से related है क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा struggle किय है अपनी life में इतना pain और suffering इस young time में ही जेल लिया कि आपको समझ ही नहीं आ रहा कि मैं कौन हूँ दूसरे मेरे साथ हमेशा ऐसा ही behave क्यों करते हैं और मैंने सब कुछ पूजा पार ध्यान अर्चना करके देख लिया लेकिन मुझे वह फल नहीं मिलता लेकिन निराश नहों इंजल्स आपके साथ हैं इश्वर आपके साथ है और वो यही कहते हैं कि आपके मन को अब जितना भी struggle था थोड़ा सा back हो जाएं और शांती से सोचें कि exactly अब आपको क्या करना चाहिए यानि कि आपके मन में जो आपने सोच लिया है सोचे तो क्या आपने सोची लिया है कि कि हाँ अब मुझे इस रिष्टे से मोवाम करना चाहिए या फिर वहीं पर स्टेक करके कुछ अच्छी तरह से शांती पाने के लिए कोई उपाई सोचने चाहिए तो अगर ऐसी ही बात है तो यहाँ पर आपको दोने तरफ से एंजलिक ब्लेसिंग शांती के लिए ही मिल र चुना है आपने जो चीज सोचा है क्या वो सही है और आपको साथ साथ ब्लेसिंग क्या मिल रही है आप अभी अपनी लाइफ में बहुत जादा स्टक है और सोची नहीं पा रहे हैं कि अब आगे क्या होगा इस तरह की फिलिंग से और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आ अब इस फ्रस्टेटिड लाइफ से बाहर कैसे निकला जाए और शायद सोचा भी नहीं है तो आगे जाना चारे हैं और मुवांग करना चारे हैं लेकिन फिर भी आपको कोई ना कोई चीज कोई ना कोई शक्ति आपको पीछे खींच लेती है जब आप पीछे की तरफ आते हैं तो आपको अंधेरा ही अंधेरा नजर आता है इतने सारे अबस्टेकल नजर आते हैं कि एक अवेकनिंग समटाइम आपको लगता है कि अवेकन हो रही हूं मैं या हो रहा हूं लेकिन फिर भी यह लगता है कि कुछ भी नहीं हो रहा कहां से अवेकन कुछ भी नहीं हो र सही रस्ता हमें दिखाई ही नहीं पड़ता है जीवन में तो आपको भी ऐसा ही दिख रहा है कि सही रस्ता बिल्कुल भी नहीं दिख पा रहा है तो आपने कुछ न कुछ तो सोचा ही अपने भागे के लिए अपने जीवन के लिए अपनी लाइफ के लिए कुछ तो नया सोच यहां पर cards इसले निकाले हैं ताकि थोड़ी सी situation clear सी हो जाए क्योंकि सबक्रा करियर का related कोई problem है सबकी अलग-अलग problems है अलग-अलग thoughts है अलग-अलग जीवन है अलग-अलग religion है तो उसी साब से आपको blessing भी दी जाती है अब देखें आपको blessing क्या दी जा रही है blessing on a homecoming a blessing on a resolution तो यहने कि या तो आप दोनों अलग है आप किसी relationship से related कोई बात सोच रहे हैं या आपके person आपके husband, spouse या फिर जिस भी relationship में आप है girlfriend, boyfriend या बोथ ही same gender के भी हो सकते हैं तो यहां पर ऐसा लग रहा है कि जिन को आप चाहते हैं बड़े दिल से कि वो आपके पास वापस आ जाएं तो यह blessing आपको यही मिल रही है number 44 से कि आपके person आपके पास ज़रूर वापस आएंगे और यही है कि जब वो वापस आएं तो तब तक के लिए आप गुलो गुल जार से महरूम ना रहें मतलब अपने आपको कुँब अच्छी तरीके से सजाएं समारे हैं खुश रहें जब देली लाइफ ने आप खुश रहते हैं अपने काम करते हैं कुछ creative side में काम करते हैं घर परिवार को सजाते समारते हैं तो कोई न यह कोई नया person वापस आपकी जिन्दगी में आता ही है या जिनका आप वेट कर रहे हैं आप बहुत टाइम से हाट प्रेक हुआ है और बीच में फसे हुए है कोई ना कोई लाइफ में कोई ना कोई आपस्टेकल आ ही रहे है या कोई परसन आ रहा है अब आपको resolution लेना होगा यहाँ पर यह जो हाथ दिख रहा है यही शो कर रहा है कि बहुत जादा struggle किया गया है अपने हाथों से आपने इस घर को परिवार को बसाया है सजाया है लेकिन वही वही लोग आग के दिल में खंजर गोपे हुए हैं और तकलीफ से जूज रहे हैं लेकिन जिनता बिल्कुल भी ना करें क्योंकि इश्वर देख रहा होता है इश्वर के घर में देर होती है अंधिर बिल्कुल भी नहीं होती है देर हो जाने दीजिए कोई बात नहीं लेकिन अंधिर कभी भी नहीं होती है और यही blessing है कि जिनको आप सोच रहे हैं वो काम य जिनको आप पसंद कर रहे हैं, जिनकी आप याद कर रहे हैं, जिनकी यादों में आप डूबे हुए और चाह रहे हैं कि वो घर वापस आ जाएं, तो वो जल्द ही पॉजिटिव वे में आपके पास आही जाएं, धन्यवाद.